नमस्ता अस्तो मैंड मैं सागर और आज हम एक बहुती स्पेशल डेटा सेंटर श्रॉग के बारे में बात करने वाले हैं अब इस कंपनी की केस में एक बहुत ही खास चीज है और वो है कंसिस्टेंसी लास्ट के 12 quarters में इस company ने हमेशा आपको strong sales growth दिखाया है तो चलिए अपना चाय लीजिए मेरे case में coffee है और समझते हैं इस company की case में ऐसा खास क्या हो रहा है अभी आपने देखा होगा social media पे एक theme है क्योंकि कुछ जाद ही famous हो रहा है और वो है data center का हर कोई इसके उपर अभी video बना रहा है और यहां पर मैं आपको भी इंक्लूड करना चाहूंगा आपको यहाद होगा चार-पांच हहते पहले मैं आपके लिए एक video बनाया था data center का जहाँ पर मैं आपके साथ 2-3 stock share किये थे उसमें से एक stock है techno electric और यहां पर आप देख सकते हैं लास्ट के चार-पांच हफतों में उस stock ने आपको 50% के returns दिये हैं अब यहां पर मैं एक चीज़ disclose करना चाहता हूं techno electric अभी भी मेरे portfolio में है एक काफी बड़ा position है actually यहां पर आप मेरा exact position देख सकते हैं आप देख सकते हैं मैंने इहां पर कितने पैसे इंवेस्स की हैं प्लस आप मेरे returns भी यहां पर देख सकते हैं जो कि approximately 50% ही है अगर आपको मेरे portfolio के बार में जादा जानना है इरे portfolio में कौन से stocks हैं आप मेरा service जर्ण कर सकते हैं उसका link में आपके लिए नीचे छोड़ दूँगा आपको पहले ही बता देता हूँ रेसेंटली मैंने एक नया stock खरीदा है और management आप से कह रहा है कि हमारे जो revenue growth होगा इस साल 60% से 70% होगा अप्रोक्सिमेटली और stock अभी बहुत ही सस्ता है क्योंकि थोड़े time के लिए चला नहीं है लेकिन मुझे लगता है एक दो quarters में वो stock इतना सस्ता होगा नहीं तो अगर आपको उसके बारे में ज्यादा जानना है मेरे service का link में आपके लिए नीचे छोड़ दूँगा बड़े-बड़ी companies देखते हैं Google हो गया Facebook हो गया इनका जो पूरा IT infrastructure है जहां पर यह data रखते हैं applications रखते हैं उसे data center का ज्यादा है और आज जो भी आप चीजे यूज कर रहे हैं पर एजमपल डेटा हो गया Cloud हो गया, Gaming, OTT, Social Media सब के लिए data center चाहिए इसका मतलब demand definitely बहुत ही strong है अभी भारत में अगर आप देखते हैं जो data center का capacity है वो चल रहा है approximately 900 megawatts पे और estimates के इसाब से next के 2 सालों में जो data center capacity है भारत में वो actually double होने वाला है तो data center का जो demand है definitely बहुत ही strong है लेकिन हमेशा की तरह यहां पर भी एक बहुत ही बड़ा problem है भारत में data center stocks इति जादा ही नहीं लेकिन recently एक company है जिसे एक बहुत ही बड़ा data center का order मिला था यहां पर आप देख सकते हैं इस company को 140 crores का order मिला था जो की काफी बड़ा है बहुत suspense हो गया इस company का नाम किया है इस company का नाम है Orion Pro और इनका जो market cap है वो 8400 crores का है और इस same video में हम एक दूसरे data center stock के बारे में भी बात करेंगे क्योंकि वो company भी मुझे काफी interesting लग रही है अभी जबी मैं ऐसे छोटी stocks cover करता हूँ for example Orion Pro हमेशा मुझे एक ही question आता है आप छोटी छोटी companies actually ढूंड कैसे रहे हो तो यहां पी मैं आपको पता सकता हूँ मैं एक special website उस कर रहा हूँ जिसका नाम है Sovereign और Sovereign जादा तर small caps पे focus करता है जो की बहुत एची चीज है जैसे आपको पता है small caps के case में हमें जादा information नहीं बलता है लेकिन इनके site पे आपको काफी data मिलने वाला है और यहां पर मैं आपको दिखा सकता हूँ कैसे मैंने इनका site यूज किया था Aurium Pro दूनने के लिए तो यहां पी Sovereign की case में इनके पास है एक special segment है जिसका नाम है discovery और यह अगर आप अच्छे तरीकी से यूज करेंगे आपको बहुत ही interesting stocks मिलने वाले हैं तो for example अगर आप large orders पे click करते हैं यहां पे आपको दिख जाएगा बहुत चोटी-चोटी companies जिनने काफी बड़े orders recently मिलें और अगर आपको इस company के पर में जादा जानना है सिर्फ read पर click कीजिए और यह आपके लिए पूरी company यहां पर analyze भी कर देते हैं लेकिन मेरे case में मैंने यह filter नहीं यूज किया था मैंने यहां पर दूसरा filter यूज किया था जो है excellent numbers तो basically जब भी quarter खतम होता है जो भी companies हैं जिन्होंने काफी अच्छे numbers report की हैं यह आपको यहां पर summary दे देते हैं तो यहां पर आप देख सकते हैं excellent numbers में Orion Pro भी है और ऐसे मुझे company मिली थी क्योंकि इस company की जो numbers है लगातार हर quarter यह आपको 20% revenue grow दिखा रहे थे यह आपको 30% revenue grow दिखा रहे थे इस वीडियो में जो भी मैं आपको information देने वाला हूं वो मैंने Sovereign से ही लिया है क्योंकि इन्होंने यह company actually मुझे लगता है last year cover किया था 2023 में तो तभी तो इस company के वरे में कोई भी बात नहीं कर रहा था लेकिन इन्होंने एक article लिखा था तो Sovereign के पास एक दूसरा segment भी है जो है Sovereign Prime basically articles है जहां पर इंटरेसिंग companies cover करते है और यहां भी आप देख सकते हैं इन्होंने Orient Pro last year ही cover कर दिया था इन्होंने आपको बताया था कि देखिए यह business model किता interesting है और आपको इस company के पार में जादा जानना चाहिए और by the way मैं आपको पहले बतायता हूँ अभी Sovereign आपको एक free trial दे रहा है तो आपको यहां पर पैसे भी नहीं बरना है अगर आपको इस site try करना है प्लीस try कीजिए लिंक मैं आपके लिए नीचे छोड़ दूँगा मैं यह website रोज यूज़ करता हूँ अब यह ORIEN PRO का बिजनिस है बहुत ही simple है इनके पास दो segments है पहला हो जाता है banking तो भारत में जो भी आप banks देखते हैं पब्लिक हो गए प्राइविट हो गए ORIEN PRO इन सब के साथ काम करता है लेकिन इस वीडियो में हम banking के पारे में जादा बात नहीं करेंगे क्योंकि यह मैं अपने पिछले वीडियो में अल्रीडी कवर कर चुका हूँ मैं आपका टाइम यह पर वेस्ट नहीं करना चाहता हूँ अगर आपको उसके बारे में ज्यादा जाना है आप यहां पर यहां पर क्लिक कर सकते हैं इस वीडियो में हम दूसरे सेग्मेंट के बारे में बात करेंगे जो इनका 50% हो जाता है बिजनिस का और वह है टेक इनोवेशन ग्रूप इसे यह टी आईजी भी कहते है तो डेटा सेंटर एक्चुली टेक इनोवेशन ग्रूप के अंदर आज जाता है और लास्ट के तीन सालों में यहां पर अगर आप इनका ग्रोध देखेंगे हर साल यह सेंट 50% से ग्रोग कर रहा है और डेटा सेंटर इसके अंदर आज जाता है अब यह आपको याद होगा शुरूप में मैंने आपसे का था कि यह कंपनी बहुत ही इंवेस्ट करना चाहते हैं हमें अपना खुद का इंफरास्रक्षर चाहिए वो बहुत ही महेंगा होने वाल है यहां पर मैं आपको एक नमबर देता हूं सिर्फ एक मेगावाट के लिए 20-40 करोड लग सकते हैं तो यहां पर हमें काफी पैसे इंवेस्ट करने पड़ेंगे लेकिन औरियन प्रो यहां पर पैसे इंवेस्ट नहीं करता है वह आकर आपसे कहाएगा कि देखिए आप डेटा सेंटर यहां पर बना रहे हैं उसके लिए आपको साइट सेलेक्शन चाहिए फिर आपको डिजाइन टीम चाहिए उसके उपर कंस्रक्शन टीम चाहिए तो औरि कि देखिए हम यह सब कुछ कर सकते हैं तो यह सिर्फ उपर से सर्विस प्रोवाइड कर रहे हैं और इसलिए यह कंपनी इतनी स्पेशल है क्योंकि यह बिजनिस में ज्यादा पैसे इन्वेस्स करते नहीं है उनके पास एक अची टीम है जब आप डेटर सेंटर यहां पर बना चीज कर सकते हैं और इसलिए और इन प्रोने शुरुआत ऐसे की है लेकिन अभी यह ज्यादा इंटेग्रेट भी होने वाले अगर आप इनका में बिजनिस देखेंगे बैंकिंग का इन्होंने ऐसे ही शुरू किया था एक सिंपल सर्विस के साथ शुरू किया लेकिन फिर इन्होंने थोड़े प्रोड़क्स भी लांच की और यह बहुत ही इंपोर्टन्ट हो जाता है क्योंकि अगर पूरा वैल्यू चेन दिखेंगे सॉफ्ट्वेर देना काफी इजी है बहुत प्लेर्स भी आकि दे सकते हैं लेकिन अगर उसके साथ आप एक दो प्रोड़क्स भी देंगे तो फिर आप एक कंप्लीट प्लेवर जाते हैं तो डेटा सेंटर में भी स्ट्राटीजी सेम है अभी यह सर्फ एक सर्विस प्रोवाइड कर रहे हैं क्योंकि एंटर कर रहे हैं इन्होंने सिर्फ 2-3 सार पहले ही शुरू किया था लेकिन अभी यह प्रोड़क् में जादा जनना है सिर्फ यहां पर क्लिक कीजिए क्योंकि वह ने पहले कवर किया है तब तक मैं अपना काफी खतम कर लेता हूं